जाती है तो जाती चन गरना तो जरूरी है तो जबkorhips मिला है धर्म के नाम में मिला जब लाग है यह बहस तो उसमय भी चली थी जबाव द затril परिवर्टन कर लेंगे तो आपको अधिकार नहीं मिलेंगे उसका जबाब दॉक्टरममेटकर नंने दिया था लिक दून सबसे पहला करें कि सीधा 52 परसेंट रिजर्वेशन लागू करें हमको बीजेपी या कॉंग्रेस अगर आमने सामने तो हम सारे लोगों से अपील करें कॉंग्रेस को वोट दे तो इसको हराओ सरकारी डरा हुआ हर बात पर भावना हाथ हो जाती तुमारी पुरानी इनकी परम करता है सारा मोधी का पैसा है अनोखा यह है कि फिजिकल मोड में वर्चुल मोड में दोनों में यह बात हो रही है और उत्तर दक्षिन पूरा पस्चिम सब दिशायें मिल रही है और इसमें सारे तमाम आप मुझे लगता है एक दर्जन से जादा पार्टी के लोग इसमें और कई CM, Deputy CM भी यहाँ पे रहे हैं और उससे भी important बात यह है कि आपने देखा होगा कि उसमें जो लिखा हुआ है संगठन का नाम यह समाजिक संगठन इतना जो अंदुलन कर रहे हैं इतने दिनों से लगातार इस मसले को उठा रहे हैं अच्छी बात है कि अब political class इसको लेकर serious हो रहा है और political class अब आरपार के mood में नजर आ रहा है और सिर्फ caste census को ही लेकर नहीं आपने देखा होगा बात चीच चली होगी रिजर्वेशन को लेकर, representation को लेकर जो atrocities हो रहे हैं इस्परिशली शिललकास, शिल्टराइब और मैनुटीज उस पर जो atrocities हो रहे हैं और जिस तरह से अडानी का रातो रात बर्रा संपत्ती नीजी करण तमाम पहलूँआँ पर बात हुई है तो जाती चनगन्ना होगा तो पता लग जागा ना के पास क्या है कौन किसका हग खा रहा है जाती है तो जाती चनगन्ना तो जरूरी है जब बेड़ पकड़ी के गिंती हो रही है पेड़ पदों की गिंती हो रही है शेरों की गिंती हो रही तो इंसान तो इंसान जाती तो सचा ही है सरकार रोक रही है और राइट विंगर जो अपर कास्ट और RSS जो है जितने प्रमानिकल फोर्सेज उनको डर है ना कि वो पता लग जाएगा पक्षी तो बार बार टिपड़ी कर रहा है कि मान लीजी आप सनातनी है गर्व से कही है हम सनातनी है हम नहीं हैं हम लोग कहा सनातनी नहीं हैं तो क्ला है फिर आप लोग हम दलिप हैं अ कम्निटी के ना में व्य दी ती जब धर्मांतरन की बात हुए ती दॉक्टर मेटकर के तो लोक बढगला रहे ते लोग को याप धर्म परिवर्टन कर लेंगे तो आपको अधिकार नहीं मिलेंगे उसका जबाब डॉक्टर रम बेटकर ने दिया था लिक के कि यह आरक्षन जो प्रतिनिति मिला है कॉम्मुनिटी के आधार पर मिला धर्म के आधार पर नहीं मिला इसलिए शीडूल कास्ट है सिडूल में डाला हुआ कास्ट है शीडूल्ट ट्राईब है तो सिडूल ट्राईब और सिडूल कास्ट कोई धर्म से कोई लेना देना नहीं हम लोग तो चाहते हैं कि लड़े हम लोग चाहते हैं लड़े और इस बीजेपी से मुक्ति मिले देश को हमें ही नहीं देश को मुक्ति मिले लड़े और मुझे लगता है कि बहतर शिरुवात है कि कम से कम एक मंच पर सारे लोग आज नजर आए हैं आप देख लिए कश्वीर से भी थे फारुक अबदुल्ला साब ते स्टालिन भी थे असोग गलोत थे ते जस्वी आदव अखलेश यादव अब सब सोसल जस्टिस की जरकालने बात तो कर रहा है न यह जो कनफूजन जो फैला हुआ था वो डिड़ था थे पहले शिडू कास्ट मुस्लिंब मेटर करता था अाजकाल तो ऐसा हो गया है कि श्टाश कोई बोटी बांगने नहीं जाता है यह नेपाल ने किया है कि पाकिस्टान ने किया कि चाइनान नगिए इसी देशके लोगों ने सुर्सल लिंजकी कि किया राएकाएना जागंगा जाका जिध्य को इसिलिए बीजज ज्रॉत यनिश्टर, यही लिला है लुको ऑरस कि समाज चिंता में है जिस तरह गितर सबसे पहला कर रहे हैं कि सीधा 52 परसेंट रिजर्वेशन लागू कर दें क्या दिक्कत है कि सम्मित पात्रा एक OVC नरेंदर मोधी ओभी 2002 में OVC बने दो चार के आसपार तो वो जो है वो पूरा OVC हो गए कर दो हम उल्टा कर रहे हैं जितने हख मिले हैं स्टी को या OVC को आरे से भाजपा ने दिला हैं कि पहले की सरकारों ने जिसमें से जातर समय कोंग्रेस रारीजी में उसने दिलवाए हैं अब को बीजेपि या क्ऊंग्रेस अगर आमने सामने तो हम सारे लोगों से अपील करें को वोट दितो इसको हड़ा हमारेजी सित मारे भावना है जहां तहां देखो जो जो एजनसी जहां उसका गलत इस्तमाल हो रहा है CVI, ED का, पुलिस का, दिल्ली पुलिस का, सब का इस्तमाल हो रहा है मेरी गिरफ्तारी हुई थे ना, दिल्ली पुलिस ना क्या लिखे दिया है कोड़ी लिख के दिया है कि रतनलाली इस नो लंगर रिक्वाइड फॉरिन इविस्टिकेशन अफ दी केस तो हर बारी में क्यों कि रफ्टार करवा ले तो हम नहीं यह लगने करते हैं हम तो तो यह सरकार हर जो डिसेंटिंग वॉइस है जो डिमोक्रिटिक वॉइस है सब को दबाना तो हमको नरंदर मोधी राहूल गानी में चुनना हो तो हम इसे पिछडा को क्यों चुने कि जो पिछडा सारे पिछडों का हकी मार रहा है सारा डानी को बेच रहा है सारा रिजर्वेशन कितम कर रहा है आखास से लेके पताल तक जो है एरपोर्ट से लेके कोईला खादान तो दर्द समस्ता हूं अपने भाई हो चाय पेची है जैसे एंटायर प्लिटकल साइंस की डिग्री लिए वी एमें की टिक्री वह सी चाय बेचे था इस अब गप मारने वाइव लोगे अच्छा लगता है यह अब यह चलेगा नहीं दस साल हो गया कि ओवी से तो बावन को च चाहिए जात्रों को ऑक्सवर्ड गैंवर्ड वेजो तब नहीं लगया कि लिए कुछ कर रहे हो गाल बजाने से कुछ नहीं होता है वेजो ना किसी ने रोका है किसी इस देश के स्टी रोका है देखते हैं कौन रोकता है 500 इसी साल मोधी जी कर देंगी 500 वीसी बच्चों को 500 वीसी बच्चों को हरवर्ड कैमरी जो को लंबिया वक्सवर्ड लंडन इनवर्स्टी हम फुल स्पॉलर्शिप देंगे को दिक्कत है कहने लेकिन सबका साथ सबका विदाश करो ना तो इसलिए तो कहरा हम तो 500 वीसी बच्चों को भेज तो क्या दिकत है खली गाल पिछड़े बार के लोग पहले राजा नहीं हुए हुए नवर्ण बेवस्ता तब भी कायम था ना सब लगातार यह आरोप लगा जारे कि सभी बरस्टाचारी जिए भी है वो सब एक चत्के नीची है हाँ इतो एकोली लाकू होता है कौन बरस्टाचारी है तक क्यों नहीं अडानी पे खुलासा कर दे रहे हैं अरे कमसंगम यूपिय सरकार में डी राजा भी बैठे हुए है आरोप लगा तो उनको जेल भी जाना पड़ा ना वो तो मिनिस्टर थे लालू परसाधी आदाव को भी जेल दाना पड़ा ना केस हुआ न यहां तो अडानी पे क्यों नहीं खुल के बोल दे रहे है वो तो अरविंद केजरिवाल ने बिधान सवा में पूरा लगाया है न कि पूरा अरोप लगाया है कि अडानी का पैसा न वंडर बनाओ जारगन बनाओ कम टू दे पॉइंट ना बिसिक पॉइंट बताओ इडवलुएस का संविधान में कहां प्रोविजन है जो कॉंस्टिटूशनल मेंडेट था उसका पूरा किये करो सतर साल में क्या हुआ था बेच रहे हो तो तो आरे से बनाया था या सावरक करने के अलाबा एक भी जॉइंट पार्लेमेंटरी कमिटी बनी है एक भी संसद में कोई डिबेट आपने देखा है तो आप इतने पाक साफ हैं तो संसद में डिबेट कराईए ना सब इस्टिव ओडर से क्यों लिए आपने पार्लेमें न्यू एजुकरिशन पॉलिसी लेक गही हैं सिर्फ गाल गप मारते हैं गप मारने में एक नंबर प्राइम निस्टर और उनके प्रवक्ता सब तो हैं जब आप दीजिए ना अब सोचल मीडिया आप इनके भक्त लोग भी आजकल नजर नहीं आ रहे हैं कि उस सब का पेट का सवाल है डानी जी आ भक्ति करने से अब मोदी जी करने से रोजी रोजी नहीं में जाएं